मरकुस नौ अध्याय बाईस पद में एक पिता जिसका पुत्र दुष्टात्मा से ग्रसित है, वो yeshu के पास आता है और वो कहता है कि उसने इसे नाश करने के लिए कभी आग में और कभी पानी में गिराया, परंतु यदि तू कर सके तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर।
사랑하는 성도 여러분, 마가복음 9장 22절에 보면 벙어리 귀신 들린 아들을 가진 아비가 예수님께 나와 고쳐주기를 간청합니다. 귀신이 저를 죽이려고 불과 물에 자주 던졌나이다. 그러나 무엇을 하실 수 있거든 우리를 불쌍히 여기사 도와주옵소서 했지요.
यहाँ पर यह पिता कह रहा है कि यदि तू कर सके तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर। यह विश्वास का अंगीकार नहीं है।
여기서 하실 수 있거든 도와주소서 하는 말은 믿음의 고백이 아닙니다.
वह इस विश्वास के साथ नहीं कह रहा था कि परमेश्वर सर्वशक्तिमान है, वरन वो भाग्य की आशा कर रहा था।
하나님의 전지전능하심을 믿고 구하는 것이 아니라 혹시나 하고 요행을 바라는 마음이죠.
आप में से कुछ ऐसे हैं जो प्रार्थनाओं को ग्रहण करने आते हैं, ये सोचते हुए कि कुछ भाग्य से या कुछ अवसर से हो जाएगा।
여러분 가운데도 이제 기도받으러 오신 분들 보면 혹시나 하고 요행을 바라고 기도받으러 오는 분들이 꽤나 많죠.
कुछ लोग प्रचार को सुनते हैं और प्रार्थनाओं को ग्रहण करने आते हैं, ये सोचते हुए कि भाग्य से हो जाएगा, यदि भी उनके पास कोई विश्वास नहीं होता।
아니면 전도하는 분의 말을 듣고 믿음이 있는 것도 아닌데 혹시 뭐 기도받아보자 하고 요행을 바라고 나오는 그런 분도 꽤 많은 것을 봅니다.
यदि उनके पास राई के दाने के समान विश्वास है तो वे उत्तर प्राप्त करेंगे, लेकिन वे नहीं करते।
조금이라도 겨자씨만한 믿음이라도 믿음을 가져와서 가지고 나와서 기도받으면 참 역사 받을 것인데 그게 아니라 이 말이에요.
इसलिए yeshu ने उससे कहा, यदि तू कर सकता है। यह क्या बात है, विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है।
자, 이에 예수님께서는 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 믿는 자에게는 능치 못할 일이 없느니라 깨우쳐 주셨고, 자, 믿는 자에게는 불가능이 없다 이 말입니다.
और उसी वक्त बालक के पिता ने तुरंत गिड़गिड़ाकर कहा, हे प्रभु, मैं विश्वास करता हूं, मेरे अविश्वास का उपाय कर।
곧 그 아이의 아비가 소리를 질러 가로되 내가 믿나이다.
सबसे पहले उसने कहा कि मैं विश्वास करता हूं, फिर उसने कहा कि मेरे अविश्वास का उपाय कर।
나의 믿음 없는 것을 도와주소서 했습니다. 처음에는 분명 내가 믿나이다 했는데 그 다음에는 나의 믿음 없는 것을 도와주소서 하니 믿는다고 했다가 믿음이 없다고 했다가 마치 앞뒤가 안 맞는 말처럼 들릴 수도 있죠.
ऐसा लगता है कि यह बड़ी अजीब बात है, इसका कोई अर्थ नहीं बनता, लेकिन वास्तविकता में इसका अर्थ है। फर्क सिर्फ इतना है कि प्रत्येक वक्तव्यों में आत्मिक अर्थ अलग-अलग पाया जाता है।
그러나 이 말은 앞뒤가 안 맞는 것이 아니라 믿음이라는 표현에 담긴 영적인 의미가 다른 것입니다.
जब उसने कहा कि मैं विश्वास करता हूं, यह उसके शारीरिक विश्वास का अंगीकार था, अर्थात उसने yeshu के बारे में सुना था और वो ज्ञान के तौर पर जानता था।
앞에서 내가 믿나이다 한 것은 적인 믿음의 고백입니다.
उसने yeshu के बारे में बहुत सा समाचार सुना।
곧 들어서 지식적으로는 안다는 말이지요.
उसने सुना कि yeshu ने दुष्ट आत्माओं को निकाला, अंधे देखने लग गए, बहरे सुनने लगे, गूंगे बोलने लग गए, परमेश्वर के अद्भुत आश्चर्य कर्मों को प्रकट किया।
이 사람은 예수님의 소문을 익히 들었습니다. 귀신을 쫓아내며 성경에 눈을 뜨게 하고 귀머거리가 듣게 하고 벙어리가 말하게 하는 등 놀라운 권능의 역사를 베푸신 것을 들었지요.
क्योंकि उसने समाचार सुना और वो जानता था जो कुछ हो रहा था, इसीलिए उसने अंगीकार किया कि वो विश्वास करता है अपने ज्ञान के द्वारा।
자, 이렇게 이처럼 소문을 들어서 머리로는 알고 있으므로 지식적으로 믿습니다 하고 고백한 것입니다.
यहां तक कि जब आपके पास ज्ञान के तौर पर विश्वास होता है तो सबसे पहले आपको प्रभु के पास आना चाहिए, और फिर वो कहता है कि मेरे अविश्वास का उपाय कर।
이 지식적인 믿음이라도 주님 앞에 나와야 되는 것이라 이 말이에요. 그 다음에 나의 믿음 없는 것을 도와주소서.
यह कहकर इस मनुष्य ने उत्तर प्राप्त करने के लिए आत्मिक विश्वास मांगा, क्योंकि उसने महसूस किया कि उत्तर प्राप्त करने के लिए उसके पास आत्मिक विश्वास नहीं है, हालांकि उसके पास ज्ञान के तौर पर सुनने के द्वारा विश्वास था।
이것은 지식적으로는 들어서 알지만 막상 자신의 마음에는 아들의 문제를 응답받을 수 있는 영적인 믿음이 없음을 진실하게 간구하는 모습을 보신 예수님께서는 더러운 귀신을 꾸짖으며 명하시기를 벙어리 되고 귀먹은 귀신아 내가 네게 명하노니 그 아이에게서 나오고 다시 들어가지 말라 하셨고 이에 귀신이 떠나고 아이는 온전하게 되었습니다.
जब yeshu ने इस मनुष्य को दीन हृदय से मांगते हुए देखा तो yeshu ने उस अशुद्ध आत्मा को यह कहकर डांटा कि हे गूंगी और बहरी आत्मा, मैं तुझे आज्ञा देता हूं कि उसमें से निकल आ और उसमें फिर कभी प्रवेश न करना। और उसके बाद वह बालक स्वस्थ हो गया।
자, 여러분 보면은 자, 귀를 받게 되었고 이를 통해 아들이 온전케 되는 하나님의 역사를 체험한 것입니다.
सबसे पहले उस बालक के पिता के पास केवल ज्ञान के तौर पर विश्वास था, लेकिन yeshu से मांगने के बाद उसके पास आत्मिक विश्वास प्राप्त हुआ और उसके आत्मिक विश्वास के द्वारा उसका बेटा पूरी तरह से चंगा हो गया।
사랑하는 성도 여러분, 여러분도 하나님을 만나고 체험하려면.